Hello and welcome back everyone. इस वीडियो में हम प्रीव्यू कर रहे हैं टाटा डब्ल्यूपीएल का मैच नंबर 12 जो कि होने वाला है दिल्ली कैपिटल वुमेन्स और एमआई जो वुमेन्स है उनके बीच में। काफी इंटरेस्टिंग मैच है because यही पहला मैच खेला गया था और लास्ट सीजन का फाइनल मैच भी इन्हीं टीम्स के बीच में था, तो बहुत सारी चीजें यहाँ पे आपको नहीं देखने को मिलेंगी। क्या कुछ प्लेयर्स हैं जो परफॉर्म करेंगे, स्मॉल लीग में कौन से प्लेयर्स लेने हैं, ग्रैंड लीग में कौन से प्लेयर्स लेने हैं, सारी चीजें मैं आपको वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। पूरा देखना वीडियो को, और आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगता है तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब, ये चीजें कर लेनी है। और टेलीग्राम पे जरूर फॉलो करना, फाइनल अपडेट और टीम आपको इस मैच की वहीं पे मिलने वाली है। रिकॉर्ड्स देख लेते हैं वेन्यू पे जो लास्ट 10 मैचेस हैं उनके बेसिस पे जो यहाँ पे राइट साइड पे जो फिगर आपको दिख रहा है फर्स्ट और सेकंड इनिंग का, ये फैंटेसी पर्सपेक्टिव से जो है मैंने निकाला हुआ है, तो इसको आप फैंटेसी पर्सपेक्टिव से देखना। सारे जो यहाँ पे आपको पॉइंट्स दिख रहे हैं नीचे, आप फर्स्ट इनिंग में पेस और सेकंड इनिंग में पेस का जो फैंटेसी पॉइंट्स है वो देख सकते हो, और स्पिन का भी सेम चीज आप जो यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड इनिंग के बेसिस पे फैंटेसी पॉइंट्स देख सकते हो। पहला इनिंग में ज्यादा सक्सेस नहीं मिला है, चाहे वो स्पिनर्स हो चाहे वो पेसर्स हो, लेकिन सेकंड इनिंग में दोनों को जो यहाँ पे कहीं ना कहीं थोड़ा अमाउंट में हेल्प जरूर देखने को मिली है। और ओवरऑल एवरेज जो स्कोर है इस वेन्यू पे लास्ट यहाँ पे 2 साल का डेटा अगर आप देखते हो तो 78 का एवरेज टोटल हमें देखने को मिलता है। बॉलिंग फ्रेंडली आपको विकेट देखने को प्रोबेबली मिलेगा और क्लियर स्काई है, यानी बारिश के चांसेस ना के बराबर है। हेड टू हेड मैचेस की बात करते हैं तो 4 मैचेस दोनों टीम्स के बीच में खेले गए हैं और सभी जो यहाँ पे विनिंग मार्जिन है वो सभी के सभी चेस करते हुए आए हैं। तो चेस करना ये दोनों टीम्स का जो यहाँ पे स्पेशलिटी है, और चेस करते समय थोड़ा बेहतर परफॉर्मेंस मेरे को लगता है मुंबई इंडियंस करते हैं, तो हल्का उनके फेवर में मैं कहूंगा कि आप एडवांटेज लेके चल सकते हो, इसलिए मैंने 60% उनके विनिंग चांसेस भी लगाए हुए हैं। और रिसेंट जो मैचेस है दोनों टीम्स का फॉर्म बहुत अच्छा चल रहा है, तो डेफिनेटली अभी ये जो मैच है ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट दोनों के लिए होने वाला है। क्यों इंपॉर्टेंट होगा वो भी देख लेते हैं। पॉइंट्स टेबल क्या कहता है, पॉइंट्स टेबल में अगर आप करंटली देखते हो तो आपको दिखेगा पॉइंट्स टेबल यहाँ पे काफी हद तक दोनों टीम्स के बीच में बहुत कड़ी टक्कर चल रही है। दिल्ली ने भी 4 मैचेस खेले हैं और एमआई ने भी 4 मैचेस खेले हैं और तीनों ने यहाँ पे मतलब दोनों ने जो यहाँ पे तीन-तीन मैचेस जीते हैं और एक मैच हारा है। रन रेट भी बहुत क्लोज है, बहुत ज्यादा मार्जिन बड़ा नहीं है। और ये मैच जो जीतेगा वो सबसे टॉप पे रहेगा और सबसे टॉप पे रहने पे एडवांटेज यही है कि वो डायरेक्टली फाइनल पे क्वालिफाई कर सकते हैं। तो अभी ये मैच काफी इंपॉर्टेंट दोनों के लिए होने वाला है। इस मैच को जो भी जीतेगा वो टॉप पे बना रह सकता है एंड तक, ठीक है। प्रोबेबल 11 देख लेते हैं। दिल्ली कैपिटल्स जो होम वेन्यू है उनका पहला जो यहाँ पे प्लेइंग 11 देख लेते हैं। मेग लैनिंग ओपन करेंगे शेफाली वर्मा के साथ। 148 रन है इनके 4 इनिंग में मेग लैनिंग के। बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस इन्होंने किया है। 30 प्लस का एवरेज बैटिंग से इस सीजन इनका रहा है। बहुत अच्छा खेल रही हैं मेग लैनिंग। और शेफाली वर्मा भी कभी-कभी इन्होंने जो है बीच में 1-2 इनिंग ऐसी खेली है जहां पे बहुत अच्छे रन बनाए हैं। एलिस कैप्सी भी जो है 3 इनिंग में 148 रन इनके भी हैं। मेग लैनिंग और एलिस कैप्सी दोनों के 148 रन ही हैं अभी तक। और एलिस कैप्सी का क्या है कि यहाँ पे 40 प्लस या 50 प्लस का एवरेज देखने को मिलता है बिकॉज इन्होंने 3 इनिंग में 148 बना है। बहुत सॉलिड बैटिंग की है और हो सकता है आगे चलकर टॉप स्कोरर भी बन जाए पूरा वेन्यू, मतलब टूर्नामेंट में। तो एलिस कैप्सी का बैटिंग फॉर्म बहुत अच्छा है। और जब लास्ट हेड टू हेड मैच इन दोनों टीम्स के बीच में हुआ था ना, तो वहाँ पे इन्होंने 70 प्लस बैटिंग से बनाए थे, 75 I think to be exact उन्होंने जो है बैटिंग से बनाए थे और 2 विकेट बॉलिंग से भी लिए थे। तो बहुत अच्छा इन्होंने लास्ट मैच में परफॉर्म किया था।
आई थिंक उस मैच में उतना ज़्यादा जो है यहाँ पे एफर्ट नहीं लगा पाई थी और उस मैच में एमआई जो है जीत गई थी। तो ये जो है इनके मैचेस आपको देखने को मिलेंगे। जेमाइमा रोड्रिगेस आपको चार नंबर पे खेलते हुए देखने को मिलेगी और लास्ट मैच में एनाबेल सदरलैंड को खिलाया। मार्जिन कैप नहीं खेली है लास्ट मैच में, इस बार जो है एनाबेल सदरलैंड के साथ जाने का इन लोगों ने डिसाइड किया और मेरे को लगता है काफी हद तक ये चीज चलती रहेगी। मार्जिन कैप किसी मैच में खेलेंगी, किसी मैच में एनाबेल सदरलैंड खेलेंगी, क्योंकि दोनों बहुत अच्छी ऑलराउंडर हैं। किसको खिलाना फॉर्म के बेसिस पे और बॉलिंग किसकी ज़्यादा सूट करती है। मार्जिन कैप खेलते हैं तो वो पावर प्ले में ज़्यादा बॉलिंग कराती हैं और एनाबेल सदरलैंड खेलती हैं तो मिडिल ओवर्स में ज़्यादा इनका यूज होता है, ये पावर प्ले में उतना ज़्यादा अच्छा नहीं कर पाती है। ठीक है, तो इस चीज़ का आपको डिस्टिंक्शन पता होना चाहिए। जेस जॉनसन सबसे बेस्ट इन्होंने अभी तक बॉलिंग अगर दिल्ली कैपिटल्स की ओर से देखो तो इनका और राधा यादव, ये दो प्लेयर ऐसी हैं जिन्होंने सात सात विकेट निकाले। आई थिंक ये छह विकेट यहाँ पे जो जेस जॉनसन के हैं और सात विकेट राधा यादव के आपको देखने को मिलेंगे। सेकंड बेस्ट बॉलर हैं अभी सीजन में, इकोनॉमी वाइज अगर आप देखो तो राधा यादव सबसे बेस्ट नजर आ रही हैं। तो मेरे को लगता है आप इन दो प्लेयर्स को तो एटलीस्ट लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स होने की वजह से और स्पिनर्स कहीं ना कहीं हो सकता है गेम में रहेंगे, तो आप सेकंड इनिंग में खास करके अगर दिल्ली बॉलिंग कराए तो इनको दोनों को आप अपनी टीम में ऐड कर सकते हो। अरुंधति रेड्डी सात नंबर पे बैटिंग करेंगी और हो सकता है आपको पूरे चार ओवर बॉलिंग करा के दे रही हैं, तो आप डेफिनेटली अपनी टीम में स्मॉल लीग में जरूर ऐड करना। ग्रैंड लीग में तो आप चाहो तो जरूर अपनी टीम से हटा सकते हो, लेकिन स्मॉल लीग में मस्ट हैव प्लेयर्स में से दिल्ली कैपिटल्स की ओर से अरुंधति रेड्डी रहने वाली है। तारिया भाटिया विकेट कीपर में उतना ज्यादा रिलायबल ऑप्शन नहीं है, बहुत नीचे बैटिंग करती है वैसे। तितास साधु आप अगर लेना चाहते हो तो डेफिनेटली आप ले सकते हो, अच्छी बॉलर है, ओवर्स थोड़ा यहाँ पे लगता है कम मिल सकते हैं, लेकिन डेफिनेटली ये एक अच्छी जो है पोटेंशियल बॉलर है। ग्रैंड लीग में ट्राई करो, स्मॉल लीग में इग्नोर कर सकते हो। और शिखा पांडे भी जो है बैटिंग से थोड़ा बहुत एफर्ट लगा सकती हैं और बॉलिंग इनको थोड़ी कम मिल रही है, तो वो चीज़ का भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। मैं वैसे ज़्यादा स्मॉल लीग के लिए रिकमेंड नहीं कर रहा, ग्रैंड लीग में तितास साधु और शिखा पांडे दोनों ट्राई कर सकते हो। स्मॉल लीग में आपको जो है यहाँ पे ज़्यादा स्पिनर्स के ऊपर फोकस करना है, राधा यादव, जेस जॉनसन और ऑलराउंडर से आप जो है यहाँ पे एनाबेल सदरलैंड जरूर अपनी टीम में रख लेना और शेफाली वर्मा और एलिस कैप्सी एंड मेग लैनिंग भी आपकी टीम में अगर आप ऐड करना चाहते हो तो कर सकते हो। ये तो पांच छह प्लेयर मैंने जो नाम बताए ये स्मॉल लीग में आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इनको आप जरूर ले सकते हो। एमआई की ओर से जो प्रोबेबल इलेवन है उसको भी देख लेते हैं। हेली मैथ्यूज ओपन करेंगी यशिका भाटिया के साथ। अभी भी हरमनप्रीत कौर के जो इंजरी है उसके ऊपर कोई भी अपडेट नहीं है, को माइनर इंजरी है, मेजर इंजरी है, इसके ऊपर कोई भी अपडेट मेरे को नहीं मिला है। टीम के साथ ट्रैवल कर रही है तो डेफिनेटली हो सकता है कभी ना कभी आपको आगे मैचेस में खेलते हुए देखने को मिल जाए, लेकिन अब तक तो टीम ने बहुत बेहतर किया है नेटली सीवर के अंडर में, तो इन्हीं इन्हीं को जो है हो सकता है इस मैच में कैप्टन बनाएंगे और अगेन एक मैच जो है हरमनप्रीत कौर मिस आउट कर सकती हैं। हरमनप्रीत कौर मिस आउट कर गई हैं, इसी वजह से अमिलिया केर को अभी चार पे खेलने का मौका मिल रहा है और मैं इनका पर्सनली सबसे बड़ा फैन हूँ। मेरे को बहुत जो है यहाँ पे लगता है, मतलब ये बहुत ही ज़्यादा इंप्रेस करती हैं हमेशा, जो है यहाँ पे इनके पोटेंशियल से ज़्यादा इन्होंने हमेशा डिलीवर किया है। और अभी जो है यहाँ पे रिसेंट में पर्पल कैप होल्डर भी बनी थी, और उसके बाद जो यहाँ पे अभी एक्लेस्टन आगे निकल गई हैं। इस मैच में अगर अच्छा परफॉर्म करते हैं तो वापस जो है हो सकता है पर्पल कैप इनके हाथ में आ जाए और ये टॉप फाइव बॉलर्स के लिस्ट में लगातार बनी हुई है और लास्ट सीजन भी इनका बहुत अच्छा परफॉर्मेंस था। तो मेरे को अमिलिया केर लगता है आगे चल के जब भी अभी आप देखो वर्ल्ड क्रिकेट में तो एक आधा प्लेयर ऐसी बची हैं जिनके पास अभी एज भी जो है उनके फेवर कर रहा है और कहीं ना कहीं वो पोटेंशियल भी उनके अंदर दिख रहा है। तो उनमें से मेरे को लगता है अनाबेल सदरलैंड हो गई, एलिस कैप्सी हो गई, और उनमें सबसे टॉप पे मेरे को लगता है अभी अमेलिया केर रहने वाली है, क्योंकि सबसे बेस्ट बैटिंग और सबसे बेस्ट बॉलिंग इनके पास जो है अवेलेबल है अभी वर्ल्ड क्रिकेट की बात करें तो। ओपनर से हेली मैथ्यूज, ओवर्स थोड़े कम मिल सकते हैं, ध्यान रखना, तीन ओवर मिलेंगे, दो ओवर मिलेंगे, हेली मैथ्यूज को थोड़े कम ओवर मिल रहे हैं। नेटली सिवर ब्रंट टीम की कैप्टन है अभी स्टैंडिंग, तो इसलिए कहीं ना कहीं वो ज़्यादा बॉलिंग भी करा रही हैं और बैटिंग से भी बहुत अच्छी ऑप्शन है, तो आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन अमेलिया केर के साथ बना सकते हो। दोनों मेरे को लग रहा है आज के मैच में सीवीसी ऑप्शन के लिए सबसे सेफ ऑप्शन रहने वाली है। पूजा वस्त्रकर क्योंकि हरमनप्रीत नहीं है इसीलिए पांच नंबर पे पूजा को खिलाया जा रहा है और ये काफी डिसेंट सा ऑप्शन मेरे को लगती है बैटिंग से, और बॉलिंग हो सकता है थोड़ा कम मिले, एक ओवर मिले, दो ओवर मिले, कम मिलेंगे क्योंकि इनके पास बॉलिंग ऑप्शंस बहुत ज़्यादा है। इसी वोंग को भी देखो छः छः नंबर पे खिला रहे हैं और ये मेरे को लगता है थोड़ा <laughs> मे बी टीम के लिए उतना ज़्यादा बेनिफिशियल नहीं रहेगा लॉन्गर रन में, लेकिन चलो ठीक है। इनको कुछ मैचेस में I think मेरे को याद आता है द हंड्रेड में जो टीम से खेलती थी, I think जो भी टीम से खेल रही थी, ठीक है, तो सोफी डिवाइन उस टीम में थी और उस टीम में इनको जो है as a proper batter use करा जा रहा था, तो इनकी बैटिंग मेरे को लगता है उतनी अच्छी है इसी वजह से। हिटिंग मैंने इनकी एक दो मैचेस में देखी अच्छी करती हैं, लेकिन प्रॉपर बैटर के तौर पे तो मेरे को नहीं लगता। हाँ, एक ऑलराउंडर के तौर पे आप खिला सकते हैं, इसी वोंग डेफिनेटली एक अच्छी डिसेंट सी चॉइस बन जाती है। अमनजोत कौर और सजाना एंड हुमैरा काजी, ज़्यादा काम नहीं है तीनों का, ज़्यादा यूज़ भी नहीं हुआ है बैटिंग और या बॉलिंग से, और कीर्तना का भी ज़्यादा यूज़ नहीं हुआ है। हाँ, बीच में एक आधा मैच में इनको दो ओवर मिले थे या तीन ओवर मिले थे, और उसके अलावा साइका इशाक है, इनको भी जो है ओवर्स कम मिल रहे हैं। सभी के ओवर्स स्प्लिट होते हैं, किसी को प्रॉपर चार ओवर नहीं मिल रहा है। अमेलिया केर को छोड़ के सभी को जो है चार चार ओवर किसी को नहीं मिला है अभी तक, और बहुत कम जो है बॉलर्स हैं इनके पास जो चार ओवर पूरे डाल सकते हैं, क्योंकि इतने ज़्यादा ऑप्शन है इनके पास, छः सात ऑप्शन हर मैच में खेल रहे हैं, तो सभी को दो या तीन ओवर ही मिलता है, ठीक है, तो इस चीज़ का ध्यान में रखना। गिव अवे की बात कर लेते हैं। गिव अवे आप लोगों के लिए हर वीडियो में रहता है, वैसा भी इस वीडियो में आपको गिव अवे मिल जाएगा। दस विनर सेलेक्ट करे जाएंगे, तो आप अगर लकी हैं तो डेफिनेटली आप भी सेलेक्ट हो सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, सब्सक्राइब करना है चैनल को और लाइक करना है वीडियो को, और जाके कमेंट सेक्शन में जो भी आपका प्यारा सा कमेंट है आप कर सकते हैं। आप अगर लकी हो तो अगले वीडियो में आपको जो है गिव अवे अनाउंस कर दिया जाएगा। तो ये आप अगर आप पार्टिसिपेट करना चाहते हैं और अभी तक नहीं किए हैं, सब्सक्राइब और लाइक करके आप पार्टिसिपेट गिव अवे में कर सकते हैं। अभी मेरी ड्राफ्ट टीम की बात करता हूं तो मैंने ये टीम अभी जो है ड्राफ्ट की हुई है और मैं हमेशा आपको रेकमेंड कर रहा हूं फ्लेक्सिबल जो प्लेटफॉर्म है वहीं पे आप खेला करो, आपके लिए वो ज़्यादा बेहतर है। कैप्टन मेरी नेटली सिवर ब्रंट है और अमेलिया केर हैं, इन दोनों के साथ ही मैं जाने वाला हूँ, या हेली मैथ्यूज में भी अगर आप कुछ अलग हटके ट्राई करना चाहते हो तो हेली मैथ्यूज ट्राई कर सकते हो। बस इन तीनों एमआई के प्लेयर्स के आसपास ही मेरा कैप्टन कैप्टन सिलेक्शन रहने वाला है। एलिस कैप्सी, जेस जॉनसन, मैं टू बी कॉशियस मैं इन दोनों को अपनी टीम में ऐड कर रहा हूँ। Capsey last head to head match में बहुत अच्छा जो यहाँ पे खेल गई थी, तो आप इनको ट्राई कर सकते हो।
और बॉलिंग से मैंने राधा यादव, अरुंधति रेड्डी और इसी बॉन्ग को लिया है। बैटिंग से दो ही ऑप्शन लिए हैं, दिल्ली के लिए हैं, और बैटिंग से मेरे को ज़्यादा ऑप्शंस नहीं लगे एमआई की ओर से, तो इसलिए मैंने यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ दिल्ली के प्लेयर्स को रखा है। ये मेरी अभी टीम है, ड्राफ्ट फाइनल टीम आपको मिल जाएगी टेलीग्राम पे, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो। सो दैट्स ऑल, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और कुछ न्यू अपडेट्स के साथ। Until then tata bye bye, take care.